गाइज आप तब का नए ब्लॉक में प्रेशे स्वाइट है तो भाई अब हम यहां दुर्दवारा से निकल के चले हैं हेमपुल्ड के लिए ट्रैक और काफी जो है मुंगूरा बरफुल एडवेंचर रहेगा और चलते हैं दिखाते हैं अब हम हेमपुल्ड साहथ के लिए यात्रा के लिए ट्रैक के लिए यहां से वाई निकल चुके हैं और यह जो एक सब्सक्राइब यह इसी रास्ता है और अभी सुबह के जो है च्छाई बजे च्छाई बजे से चुरू कर दिया है ताकि जल्दी हम पहुंच जाए और अभी सब्सक्राइब कर्छाइब करें की अधरी पानी के लिए यह पूरा है यहां वागि पूर पिलफ करकर आए से और यह देखेक Consंसे हैं बाइन जो पीरने के लिए होता है ना पुरा गुर्दवारे में दो पानी जाता है अभी भाई थोड़ा बस पांग के निटर चल करके आए हाथ जो है एकदम जमने लगे तनी ज्यादा थंडी हाँ पर रही है बहुत ज्यादा थंडी पर रही है यह देखो वाई यह देखो दम कैसे पहाड निकलते ही पहला ग्लेसियर यह देखो वाई और यह देखो यहां से जरने से पानी गिर रहा है और यह पूरा ग्लेसियर है बरब का यह पहाडी से देखो एक जरना वह गिर रहा है उदर और एक जरना इधर गिर रहा है और यहां हाथ पूरे जो है अग्दम जम पानी नद्धी में पानी निकल चा रहा है पूरा जो स्पराने गृंथ है जैसे यह देख पूरा यह कभी खराब नहीं होते हैं य gwोज तो अब थोड़ा ही बचा है यहां से घूंगते हुए और वह जो ग्लेसियर दिख रहा है उसके पीछे हैंकुन सहब है तो भाई वह ग्लेसियर पार करते ही हम पहुंच जाएंगे वहाँ पर तो अभी यहां का थंदी बहुत ज़्यादा है और यह देखो कैसे पहाड़ों से पानी गिर रहा है दर से और यह घाटी के नीचे दिख रही ना यहां से नीचे से माय है और यह देखो भी इधर से हम तो चरणा इस तरब से है चोटे करनी भी लग रही है और सास भी फुल रही है तो पहुंचने वाले एक घंते में पहुंच जाएंगे एक एंदर थालता थे यह दिढ़ rust आज अगे-धरrd सेे यह इंचे यह पार सोड कर रास्तार आ का यह देखो इधर से यह और पहाड़ी से होते हुए इधर से चले निकलता धीरे धीरे और यह देखो प्रवीन आ रहे हैं यह इधर से जाएंगे ना तो ज्यादा दूर पड़ेगा अब यहां से हम चड़ लिए हैं तो एक किलोमेटर हमारा बच जाएगा पॉल तक चले में तो अराम रहता है पर सांस ज्यादा फूलती है तर यह देखो भाई कैसे चड़ना पड़ रहा है क्योंकि पैर बहुत ज्यादा रपड़ रहे हैं तो इसलिए थोड़ा था अराम से ज़र चड़ना पड़ रहा है अधिये देखो ग्लेसियर और भाई ग्लेसियर कुछ चेर करे पूरी रास्ता बनी पूरा आगे तक जाना अस पहारी को यह देखो धर के रास्ते पानी निकलदा ग्रेश यह देखो दोनों तरब बरफ है यह देखो आई बरफ ही बरफ देखो बरप काट के जो है जीना बनाया गया है यह देखो बरप साथ करने के लिए खड़े हैं जरसे यह बरप की रोड देखो रही है यह पूरी भाई बरप के जीना बने है यह पूरा ग्लेसियर है धर से पूरा पूरा ग्लेस है इसी तरह जो है अभी तीन किलोमीटर और चलना परेगा बोट पैर रपट रहे हैं देखो बरप को साप करने के लिए दोखो धर से यह देखो बरप पैर काफी रपट रहे हैं यह देखो बरप यह सब बरप है और पांच पांच दग्दस कदम पर यहां खड़े हैं यह जो बरप ग्रती इसको साप करके धर नीचे गिराते हैं इस तरह भाई पूरा ग्लेसियर है धर से यह देखो और अभी वह खंभा दिख रहा वो पहाड़ी वह पहाड़ी पूरी शीचरा हमको ग्ल अभी किसी में क्या बनाया है है थो किसम की शत्कता है भूआ खट देया की गुंष्कितल मुम्म करको भाई wreckage अफूरी बरप काठ रहे हैं इसको साप करके रास्ता बना रहे हैं यह देखो ताजी दरफ काटके रास्ता बना रहे है यह देखो वहीं पायर काफी रपट रहे ही इढ़र यह दे देखो यह देखो बरफ आगे गिर जाती इसको फी काटते है उसी गिराते है इस तरह भाई यह देखो पूरा ग्लेसियर और यहां से इसमें पानी पूरा ग्लेसियर का रहा है यह कुछ एक रास्ता है और इधर थे भाई और अभी उपपर हमको चाहना पड़ेगा आगे यह देखो बरफ पूरा जो ग्लेसियर है इसी का जीना बनाया है रास्ता पूरा देखो पुरानी रास्ता वो थी इसको इस तरब से कर दिया और यह देखो यह देखो भाई पूरा ग्लेसियर वो देखो कितना सब ग्लेसियर से पानी गिर रहा उपर हो जो पानी गिर रहा है आप गलेशयर चारपूरा यह देखो घंड़ा हो गजह ओधिखर रहा होगा वह तक जाना है तो हाँ चलते हाँ जोना फोल नहीं ज्यादा भाइद है बहुत ज्यादा भल हंडी है यह देखो बरत साप करें यह देखो का तूरा ग्लेशաर को तो सब लोग को कर दोरा साफ करते को नीचे गिराते रहते हैं सिभी देखो और धालना हैBaby ने ंख email यह वाला रास्ता ना यह सबसे यह आदा खतरनाक होता है पूरा क्योंकि ग्लेश फानी क् morally Tit anecdote ये ये दिर्फ किपकल पठाने तो यह व्योंगे से सबस्क्रेटरें रेस्स गच्द नाइसाइए और और ये बहुत खतरना रास्ता है और अब थिसी दूर बचा है यह देखो धर से कितनी बरफ है लगभग बस वहां तक अभी और चलना हमको और पाजी तुमाई बहुत सास फूलना ही रास्ता जो ना एक दर में पाउडी वाली रास्ता है जो ऐसे खड़ी चड़ाई तूरी सीधा यह देखो यह देख सकते हो कितनी बरफ है दोनों तरफ को गार्फ कराई यह द्हूलनी एंपन होँ चुके है पूरी बरफ है बन खतरनाक वाली बरफ अच्छे मेने के बाद समलोग इतनी ज्यदा इसा पूरा बन जाता पूरी गिलेसियर मेना भाई बहुत ज्यादा बरफ है चलकी आगा है सांस तो फूले ठंदी तो अभी चलना है मत्था टेकेंगे और मत्था टेकने के बाद यह है और यहां चाय मिल लही है यह दो सबुझे दब कर घंड नीचे अब लखडी का बनाए है यह देख़ो लगड़ी पेल निचे पूरा बिछाए हैं और ऐसे करके है यह दो को यहां पे लंगदर चलता है और गरम पानी भी नलला है और थोड़ा आगे चलके दिखाती है य देखो भाई cochakata यहां पी देखो है यहां पर इसी की मत्हां टेखने करता जाना क्योंक्क दूस्टा नहीं तुरा ग्लेटियर है यह दुबनेना साथ पहाल में पाथ कहाल यहां के सब जंडे लगे हैं इसमें करके इसमें करके तो भाई प्रवीन जा रहे हैं डुक्की लगाने और यह देखो भाई लगा दो भाई अधर यहां से नाओ यह दर ते अरे वहाँ यह नहीं नहीं पड़ रहे हैं लगा लो भाई डुक्की यह देखो भाई डुक्की लगा रहे हैं यह देखो भाई यह देखो भाई यह देखो इसके पाद ठंड लग रही पुरा सुन हो गया अब यह देखो भाई यह देखो भाई यह देखो भाई यह देखो भाई आप यह देखो भाई दो यहां हेमकुंट के बघल में भी को देसे की यह है ना इस पे यह देखो पूरी लेक पानी की पूरी लेक जो बरफ जमीं और दर्षन कराते हैं यह देखो भाई लचमन मंदिर के लिए जफ्त यहां जब लेक दिखाते हैं यह देखो लेक पूरा वहां से वहां तक दूर तक दिख रहा है पूरा बरब से जम गया है इधर से ठीक यह देखो पूरा गलेसियर है और यह देखो यह हेमकुं सहब चिका है और यहां से ऐसे आओगे इस रास्ते से और यह लचमन मंदिर है यह देखो वाई दर तो अभी थोड़ा धूप निकली है जब धूप निकलती है ना तो बरब औ जाबार्धिती है तो अभी चलते हैं अंदर की तरफ यह पढ़िए पर सकते सीरी सरत्पाल जी महाराद व्हारा जी वह भर्क करवाया गया था और जलते हैं अंदर यह वाई देखो दार पूरा यह सब ग्लेसियर है ग्लेसियर है इस मौन्दिर के बारे में थोड़ा सा इत जिहास यहां का क्या है देख सकते भाई यह एक टपो अच्छली है जिसे लोगपाल है इंको नाम से इस उत्राखन में बिख्या तखा इस पवित्र तपो भूमे आदिकाल से रिखी मून तब करते आ रहे हैं जैसे कि लचमर महारा ने अपने पूरुजन में वास्की नाग से खुषना के रूप में तब किया और लचमर्च अवतार में नेत रूप आउतारी तो आउतारी हुए और बड़े बड़े दुफ पंधार की और धार्म की रच्छा की तखा तिरी गुरु गुरु गोविल्फिन जीने भी पूरु जम्न दुफ दमन के नाम से अनकाल तक त किया और समाच घर्म की रच्छा की सभी याक्तिर्मों के अंगवब है कि तपो बहुती ये कहानी थी ये पूरी ये कहानी आपर लिखी थी और ये भोले बाबा का मंदिर है कि यहां भी पूरी कहानी आपको परकर दिखाया कि यहां का जो मंदिर का इतिहास क्या है और एक बार जबाएं ना तो दोनों मंदिर के जोह दरसन करें हैं तो अब हम इस मंदिर लचमन मंदिर के पास इधर आ गए हैं यहां पर तब लोग फोटो बिचा रहे हैं यहां पर बाबा रहते हैं यहां से पूरे ग्लेसियर है तो इस बरफ में चलते हैं भाई पूरी जो बरफ है ना बहुत खतरनाक वाली बरफ है अब आगे नहीं जाना है वहां से तार बने हैं यह दिखा देते हैं ग्लेसियर का पानी कैसे निकल लाई यह देखो भाई यह देखो यह जो लेक जमी है ना जो थोड़ा बहुत हम की आत्रा कर रहे हैं और अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा करे ना तो भाई लाइक कर दिया करो और कमेंट करके बताया करो कि आपको और क्या चाहिए और बहतर से बहतर हम क्या कर सकते हैं तो उसके लिए भी बता दिया करो और यह देख सकते हो यहां का आप द तसवी गुरू थे उन्होंने पहले जनम में यहां पर बहुत तपस्या किया था और करने के बाद फिर जो और फिर उन्हों उसमें बैठते थे रात में और दिन में अपना वो करते थे तो उन्होंने एक कमरा बनवा है उसके बाद धीरे धीरे यहां पर वो अपना चलने लगा यह भाई देख रहते हो पूरा और जो उनका पूरो जन्म का नाम था द्रस्ति जमन